आज हम ऐसे दो लक्षणों के बारे में जानेंगे जो आपको सीधा बता देते हैं कि बच्चा अब गर्भ में चिपक चुका है या फिर आपने गर्भ धारण कर लिया है या नहीं। लेकिन दोस्तों, उसके पहले हम ये भी बात करेंगे कि क्या रिलेशन बनाने के तुरंत बाद पता लगाया जा सकता है कि आप में इम्प्लांटेशन हो गया है या नहीं। तो हेलो गाइज, मैं हूं दीपा और स्वागत करती हूं आपका अपने ही चैनल में। दोस्तों, आप कैसे हैं ये बताने के लिए कमेंट में राधे राधे जरूर लिखिएगा। गाइस, यूट्यूब पे ऐसी बहुत सी वीडियो आपने देखा होगा या ऐसी बहुत सी वीडियोस हैं जो बताती हैं कि रिलेशन मेंटेन करने के तुरंत बाद आप कैसे जान सकते हैं कि बच्चा चिपक चुका है या नहीं। लेकिन ये बातें, ये अंदाजे पूरी तरह से गलत होते हैं, क्योंकि दोस्तों गर्भ में बेबी चिपकता है तो बेबी का यूट्रस में चिपकने के प्रोसेस में ही छः से सात दिन लग जाते हैं। क्योंकि गाइज, यदि आपने अपने ओव्यूलेशन के समय पर रिलेशन मेंटेन किया है, अगर आप ओव्यूलेशन के समय पर रिलेशन मेंटेन करते हैं तो जल्दी से जल्दी आपके pregnancy का ज़्यादा चांस बढ़ जाता है। तो अगर आपने रिलेशन मेंटेन किया है तो उसके छः से सात दिन बाद बेबी चिपकता है। दोस्तों, जब सेल्स एग को फर्टिलाइज कर लेता है तभी बेबी यूट्रस में चिपकता है। तो इस फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में ही तीन से चार दिन लग जाता है। दोस्तों, कई बार कुछ कारण होते हैं कि रिलेशन मेंटेन कर लेने के बाद भी आप में फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। कई बार यूट्रस में कई प्रॉब्लम हो जाती है जिसके कारण बेबी नहीं चिपक पाता है। तो ये तो बात हो गई आपके इम्प्लांटेशन की। तो दोस्तों, इम्प्लांटेशन के जो symptoms होते हैं, जो लक्षण होते हैं, वो हमारी बॉडी में छः से सात दिन के बाद दिखाई देते हैं। दोस्तों, यहाँ पर अगर सीधा-सीधा बताया जाए तो आपके पीरियड के बीसवें दिन बाद या पच्चीसवें दिन बाद ही आपको pregnancy के लक्षण देखने को मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं उन दो लक्षणों की कि वो कौन से लक्षण हैं जो बता देते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। वो लक्षण है आपका एब्डोमिनल पेन। दोस्तों, pregnancy के कंसीव कर लेने के बाद आपको लोअर एब्डोमिनल पेन हो सकता है, वहाँ पर स्वेलिंग भी देखने को मिल सकती है, यानी कि आपकी नाभि के जस्ट नीचे आपको स्वेलिंग देखने को मिलती है। क्योंकि कंसीविंग हो जाने के बाद दोस्तों आपके पेट में गैस बनने चालू हो जाते हैं। हार्मोन्स के उतार चढ़ाव के कारण आपके पेट में गैस बनना, ब्लॉटिंग होना, ये सारी चीज़ें होती हैं। जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं तब आप में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का उतार चढ़ाव होता है और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स इंक्रीज होता है। कोई भी महिला जब प्रेग्नेंट होती है तो उसकी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि आपकी pregnancy को ये सुरक्षित रखता है। आपकी pregnancy को इंक्रीज़ करने के लिए प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स बहुत ज़रूरी होता है।
और जब बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स बढ़ता है तब आपके पेट में गैस, डाइजेशन की प्रॉब्लम होने लगती है। नाभि के नीचे आपको फूला फूला सा दिखाई देता है, नाभि के नीचे आपको उभरा सा दिखाई देता है, नाभि के नीचे पेट में आपको खिंचाव सा, चुभन सा, दर्द सा फील होता है। दोस्तों, जब आप pregnancy कंसीव कर लेते हैं तो कई लेडीज़ों को लूज मोशन होने की शिकायत हो जाती है, डाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। इसके अलावा आपके सिर में दर्द रहना, हल्का हल्का सा सर दर्द आपको हमेशा बना रहेगा। आपकी बॉडी आपको बहुत थकी थकी हुई सी फील होगी, ऐसा लगेगा कि जैसे आपने कितना सारा काम किया है और अब आपको काम करने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं हो रही। वॉमिटिंग जैसा फील होना या फिर आपको उबकाई सा आना। दोस्तों, इसके अलावा आपको मूड स्विंग की प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगती है, आपको बार बार यूरिन जाने की इच्छा होने लगती है। दोस्तों, ये सारे ही लक्षण आपकी शुरुआती pregnancy के माने जाते हैं।